तो इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के फर्स्ट टेस्ट मैच में हम हार तो गए, लेकिन कहते हैं ना कि खेल के मैदान में सिर्फ खेल नहीं होता, उसके आसपास बाहर में जो चीजें होती है ना, वो भी कभी-कभी हमें खुश करके चली जाती है। जैसे बारिश हो रही थी और बेंगलोर के मैदान में जब rohit sharma बाहर की तरफ निकल रहे थे तो पीछे से फैंस की आवाज आती है कि Rohit भाई इस ipl कौन सी टीम? और rohit sharma के बारे में सबको पता है वो किस तरीके से जॉली नेचर के एक मजाकिया अंदाज में हर चीजों को रखते हैं। वो कहते हैं तू बता भाई कौन सी टीम,
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
और फैंस की आवाज आती है कि भाई बैंगलोर। मतलब इसके बाद जितने भी बैंगलोर के फैन थे कहीं ना कहीं खुश हो गए क्योंकि rohit sharma ने स्माइल करते हुए वहां से निकल गए और ये उम्मीद के साथ कि शायद इस ipl में कुछ ऐसा हो जाए, क्योंकि हमने देखा है पिछले बार जब mumbaiindians ने हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया, rohit sharma को हटा दिया और बोला कि हम इनमें फ्यूचर नहीं देखते, लोगों ने इतना हेट दिया, mumbaiindians की परफॉर्मेंस भी उतनी ही बेकार निकल के आई क्योंकि वहां का जितना भी स्टाफ था, जितने भी प्लेयर थे, वो इस डिसीजन से खुश नहीं थे। पर मुंबई की मालकिन यानी कि अंबानी जी, अंबानी जी की वाइफ नीता अंबानी, उन्होंने कहा मेरे पास पैसा है, मेरा डिसीजन। पर डिसीजन तो ले लिया, लेकिन एक मुंबई इंडियन जो कितनी भी बेकार खेले बाद में कमाल का कमबैक करती है, इतने सारे ट्रॉफीज उनके नाम है और rohit sharma की कप्तानी में जिस तरीके से वो कमबैक करती है ना, उससे सब डर जाते थे। लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ, लगातार जैसा परफॉर्मेंस शुरुआत से रहा अंत भी वैसा ही हुआ।
आपकी बात बिल्कुल सही है।
लोगों ने बिल्कुल भी नापसंद कर दिया mumbaiindians को, जितने फैंस थे वो शिफ्ट हो गए कहीं ना कहीं, और इसका एक ही कारण था, rohit sharma को कप्तानी से हटाना। लेकिन उसके बाद बहुत सारी खबरें भी आई, rohit sharma ने एक बार बोला भी कि यह शायद मेरा इस फ्रेंचाइज के लिए लास्ट ipl हो सकता है। तब भी लोगों ने आवाज उठाई थी कि आ जाओ rohit sharma भाई, आप बेंगलोर को संभालो ना, वहां virat kohli है। और जिस तरीके से virat kohli और rohit sharma का रिश्ता भी बना है आजकल, कुछ मौजूदा हाल में बोलूं तो कमाल का लग रहा है इन दोनों की जोड़ी, एकदम जय वीरू लग रहे हैं बेस्ट फ्रेंड की तरह। और जो पहले बहुत सारी कंट्रोवर्सी निकल के आती थी कि शायद दोनों के बीच में ठीक नहीं है, अब उतना ही बेहतरीन नजर आ रहा है रिश्ता। तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि देखो अगर rohit sharma ऑक्शन में आए, क्योंकि 2025 ipl की जो रिटेंशन की लिस्ट है वो आने ही वाली है और उसके बाद सारी चीजें साफ हो जाएगी। और बेंगलोर की बात करूं तो बेंगलोर कहीं ना कहीं रिटेन करने जाएंगे सिराज को, virat kohli को, डुप्लेसी को, और वहां पे अगर ऑक्शन में rohit sharma आते हैं तो भाई लोग छोड़ने वाले नहीं है, क्योंकि rohit sharma के पीछे भागने वाले हैं। सबसे पहले दिल्ली कैपिटल्स, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ऋषभ पंत को हटा के एक अच्छा कप्तान देखने के मूड में है, क्योंकि ऋषभ पंत जिस तरीके के अंदाज में खेलते हैं उनके गेम पे भी एक कप्तानी का प्रेशर आ जाता है। देखो क्रिकेटर चाहे कितना भी बढ़िया हो ना, एक बढ़िया कप्तान बनना हर किसी के बस की बात नहीं होती। इसका मतलब ये नहीं कि उसमें कमियां हैं। ऋषभ पंत के अगर परफॉर्मेंस पे वो इफेक्ट आ रहा है तो कहीं ना कहीं दिल्ली कैपिटल्स इस सर्च में है, और जिस तरीके से अभी तक कोई भी ipl उनके नाम नहीं हुआ, वो ऐसे सर्च में है कि भाई ऐसा कप्तान आए rohit sharma जैसा जो एक बार तो नाम दर्ज करवाए ट्रॉफी पे।
बात तो सही है। <laughs>
तो दिल्ली, कोलकाता और लखनऊ, लखनऊ भी पूरी तरह से भागने वाली है rohit sharma के पीछे, और rcb तो जाएगी जाएगी। तो इतना आसान नहीं होगा rcb को rohit sharma को पाना, पर अगर वो ऑक्शन में आए तो मुझे लगता है कि जाने वाली है टीमें और बहुत मजा आने वाला है। और rohit sharma को ipl में अगर हम rcb के जर्सी से कप्तानी करते हुए देख ले तो ये तो ऐसा हो जाएगा कि कुछ cricket लवर ने विश मांगा था और वो पूरी हो गई, क्योंकि हम सबको पता है कि बेंगलोर के कितने फैंस हैं, rcb के इतने फैंस हैं, अभी तक एक ट्रॉफीज नहीं हुआ, और वहां virat kohli है, और virat kohli की वजह से इतनी फैन फॉलोइंग है। अगर वहां पे rohit sharma भी आ जाते हैं, यानी कि रोको की जोड़ी, तो तबाही लाने वाली है। और बेंगलोर के अलावा मुझे नहीं लगता किसी भी टीम को सपोर्ट करने वाले कोई भी दिखेंगे। हालांकि देखा जाए तो मुंबई की हालत कुछ ना कुछ खराब तो है इंटरनली, क्योंकि वहां पे मैनेजमेंट इतना मुश्किल हो चुका है, क्योंकि आप देख लो इतने सारे कप्तान हैं। वहां rohit sharma है जो कि ओडीआई टेस्ट के कप्तान है इंडियन टीम के, वहां पे बुमराह है जो कि वाइस कप्तान है टेस्ट मैच के, और सूर्य कुमार यादव जो कि टी ट्वेंटी के कप्तान है। वहां बहुत सारे ऐसे क्लैशेस देखने को मिल सकते हैं, और ये पिछले सीजन में भी देखने को मिला था।
आपकी बात बिल्कुल सही है।
हो सकता है कि इस बार रिटेंशन में शायद बुमराह अपने आप को ना रखना चाहे, सूर्या भी आना चाहे ऑक्शन में। मतलब बहुत सारी चीजें होने वाली है इस ipl में और इसका इंतजार रहेगा। लेकिन ये जो कमेंट आया ना वो फैंस का कि rohit sharma भाई कौन सी टीम से, और वो बोलते हैं तुम बताओ कौन सी टीम से खेले, और rcb, उसके बाद वो स्माइल कहीं ना कहीं एक उम्मीद जगाती है। और हम सब, मैं एज अ rcb फैंस, मुझे लगता है कि अगर rohit sharma आ गए तो उससे बेहतरीन कुछ नहीं होगा। और यकीनन एक कहीं ना कहीं Captaincy के तौर पे rcb थोड़ी तो पिछड़ती है, क्योंकि आप लीडरशिप की बात करोगे तो डुप्लेसी एज अ फॉरेनर अच्छा प्लेयर है, उन्होंने साउथ अफ्रीका के भी कप्तानी की है। लेकिन एक जो ipl की कप्तानी आती है ना, जहां पे आपको इंडियन प्लेयर्स ज्यादा मिलते हैं, उनसे डील करना होता है, सारे स्टाफ्स मैक्सिमम आपको इंडियंस मिलते हैं, तो वहां वो कॉम्बिनेशन कहीं ना कहीं समझ नहीं आते। और इंडिया के पिचेस के जो हाल चाल है, किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, क्या होना चाहिए, वो डिसीजन मेकिंग जो इंडियन कैप्टन कर पाता है ना, वो शायद फॉरेनर में उतना ज्यादा नहीं कह सकता हूं। तो बहुत अच्छी खबर होगी अगर rohit sharma आते हैं और मोस्ट वेलकम, मजा आने वाला है। बाकी आप लोग कमेंट में बताओ क्या लगता है कि mumbaiindians को rohit sharma छोड़ेंगे, क्या rcb में वो आएंगे? जो भी राय कमेंट में दीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।